नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम Modified Assured Career Progression योजना के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। दोस्तों, इस योजना पर चर्चा करने के लिए जिन रेफरेंसेस का संदर्भ लिया गया है उसमें D O P T O M dated बाईस दस उन्नीस, आठ नौ बीस, पाँच चार इक्कीस और सात नौ इक्कीस है। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि MACP योजना को पूर्व में लागू ACP योजना के स्थान पर लागू किया गया है। MACP योजना के अंतर्गत 10, 20 व 30 वर्ष की नियमित सेवा पूर्ण करने पर तीन वित्तीय अपग्रेडेशन दिए जाने का प्रावधान है। नियमित सेवा भर्ती की तिथि से काउंट की जाएगी। इस योजना के तहत वित्तीय अपग्रेडेशन मौजूदा पे लेवल से नेक्स्ट लेवल में किया जाएगा। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि MACP योजना किन कर्मचारियों पर लागू होगी। यह योजना केंद्र सरकार के ग्रुप ए सहित समस्त पदों के लिए लागू है, लेकिन इसमें organised group A service cover नहीं है। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि यह योजना किस तिथि से लागू है। दोस्तों, यह योजना एक नौ दो हज़ार आठ या 10, 20 या 30 वर्ष की नियमित सेवा पूर्ण होने की तिथि से जो भी पहले हो से प्रभावी होगी। वित्तीय अपग्रेडेशन किसी कर्मचारी के एक ही ग्रेड में नियमित 10 वर्ष पूर्ण करने पर भी देय होगा। दोस्तों, MACP योजना के अंतर्गत वेतन अपग्रेड होने पर कर्मचारी के पदनाम, वर्गीकरण या उच्चतर परिस्थिति में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तथापि वित्तीय एवं कतिपय अन्य लाभ जो कर्मचारी द्वारा आहरित वेतन से जुड़े हुए हैं, जैसे मकान किराया भत्ता, सरकारी आवास का आवंटन आदि, सरकारी कर्मचारी को देय किए जाएंगे। दोस्तों, MACP योजना के अंतर्गत वेतन अपग्रेडेशन के लिए सभी वेतन लेवल के कर्मचारियों के लिए बेंचमार्क बहुत अच्छा होगा। यह बेंचमार्क दिनांक 25/7/2016 या उसके बाद के MACP योजना के अंतर्गत योग्य मामलों पर लागू होगा और यह बेंचमार्क कर्मचारियों के वर्ष 2016-17 और उसके बाद के वर्षों के एपीआर पर लागू होगा। यानी आपके लास्ट फाइव ईयर के एपीआर का benchmark at least very good होना चाहिए, तभी आपको MACP के तहत फाइनेंशियल अपग्रेडेशन स्वीकृत किया जाएगा। दोस्तों, अनुशासनिक या शास्तीय कार्रवाई के मामलों में MACP के अंतर्गत लाभ की मंजूरी सामान्य पदोन्नत को रेगुलेट करने वाले नियमों के अध्ययन होगी। इस प्रकार के मामले केंद्रीय सिविल सेवा वर्गीकरण नियंत्रण एवं अपील नियम 1965 के उपबंधों के अनुदेशों के अंतर्गत विनियमित किए जाएंगे।
दोस्तों, MACP के अंतर्गत आरक्षण का कोई भी लाभ दे नहीं होगा। यह योजना सभी कर्मचारियों में समान रूप से लागू होगी। दोस्तों, MACP योजना के अंतर्गत कर्मचारियों को वित्तीय अपग्रेडेशन पूर्णतः पर्सनल होगा। इसका कर्मचारी की सीनियरिटी से कोई संबंध नहीं होगा। इसलिए इस योजना के अंतर्गत इस बेस पर वेतन बैंड या ग्रेड वेतन में कोई वित्तीय अपग्रेडेशन स्वीकार नहीं किया जाएगा कि कनिष्ठ कर्मचारी वरिष्ठ कर्मचारी से अधिक वेतन आहरित कर रहा है। दोस्तों, यदि कोई कर्मचारी नियमित पदोन्नति को MACP के तहत वित्तीय अपग्रेडेशन के लिए हकदार होने से पूर्व स्वीकार अस्वीकार कर देता है तो उसे इस योजना के तहत वित्तीय अपग्रेडेशन स्वीकार की अनुमति नहीं होगी, क्योंकि कर्मचारी की पदोन्नति पर अवसरों की कमी के कारण रोक नहीं लगाई गई है। यानी यदि आप Promotion लेने से मना कर देते हो तो आपको फाइनेंशियल अपग्रेडेशन भी नहीं मिलेगा MACP के तहत। दोस्तों, स्क्रीनिंग कमेटी द्वारा पूर्णतः तदर्थ आधार पर उच्च पदों पर कायम कर्मचारियों के मामले पर अन्य मामलों के साथ विचार किया जाएगा। उन्हें निम्न पदों पर प्रत्यावर्तन की स्थिति में वित्तीय अपग्रेडेशन का लाभ दे किया जाएगा। दोस्तों, screening committee shall be constituted in each department to consider the cases for grant of financial upgradation under the MACP scheme. The screening committee shall consist of a chairperson and two members. The members of the committee shall comprise officers holding posts which are at least one level above the level in which the MACP is to be considered and not below the rank of under secretary equivalent in the government. The chairperson should generally be a level above the member of the committee. दोस्तों, प्रशासनिक मशीनरी पर अनुचित तनाव से बचने के लिए स्क्रीनिंग समिति एक समयबद्ध कार्यक्रम को अपनाएगी तथा वित्तीय वर्ष में दो बार जनवरी के प्रथम सप्ताह में अप्रैल से सितंबर के बीच मैच्योर होने वाले मामलों और जुलाई के प्रथम सप्ताह में अक्टूबर में मैच्योर होने वाले मामलों पर विचार करेगी। दोस्तों, अब मैं आपको MACP के मुख्य पॉइंट्स पर क्या-क्या है इन इनके बारे में बताऊंगा। दोस्तों, service of StateGovernment shall not be reckoned for the purpose of MACPs. Only regular service rendered in the central government's departments offices is to be counted for the purpose of MACPs.
प्रतिनियुक्ति की सेवा, स्टडी व अन्य अवकाश जो कि सक्षम अधिकारी द्वारा स्वीकृत किया गया हो, रेगुलर सेवा में माना जाएगा MACP के अंतर्गत। रिवाइज्ड पे स्ट्रक्चर दिनांक एक एक दो हज़ार छः से बदली हुआ है, लेकिन MACP योजना के लाभांश दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार आठ तक देय किए जाएंगे, इसलिए MACP के लाभांश रिवाइज्ड पे स्ट्रक्चर पर देय किए जाएंगे। तदर्थ नियुक्ति MACP की क्वालिफाइंग सेवा के लिए काउंट नहीं होगी, यानी एडोक अपॉइंटमेंट काउंट नहीं होगा, केवल नियमित सेवा ही MACP की क्वालिफाइंग सेवा के लिए काउंट की जाएगी। रेगुलर सेवा की गणना डायरेक्ट एंट्री ग्रेड के पद को नियमित आधार पर ज्वाइन करने की तिथि से की जाएगी। दोस्तों, किसी अन्य विभाग में की गई पिछली रेगुलर सेवा जो कि सेम ग्रेड में की गई हो और नए विभाग में नई सेवा पर नियुक्त होने पर पूर्व विभाग में की गई सेवा को MACP के लिए क्वालिफाइंग रेगुलर सेवा सेवा माना जाएगा। माना आप एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में अपॉइंटमेंट लेते हो, एक डिपार्टमेंट से छोड़ के और सेम ग्रेड पे पे जाते हो, तो आपकी सेवा काउंट होगी MACP के बेनिफिट्स के लिए। MACP के लाभांश एचएजी स्केल तक देय होंगे। टाइम बाउंड Promotion Scheme एवं in situ promotion scheme MACP के साथ एक साथ नहीं चलेगी। यदि MACP स्कीम को कर्मचारी के विरुद्ध अनुशासनिक कार्रवाई होने या अन्य कारण से डेफर्ड कर दिया गया हो तो इसका प्रभाव MACP के तहत मिलने वाले अगले लाभांशों के लिए भी होगा। ऐसे कर्मचारी जिन्हें नियमित सेवा में सरप्लस घोषित कर दिया गया हो एवं उनकी नियुक्ति सेम ग्रेड या उससे नीचे के ग्रेड में होती है तो नए विभाग में उनकी सेवा MACP के लाभांशों के लिए गणनीय होगी। Period of EOL, forced custody and dies non are not a part of regular service and need to be excluded from 10, 20, 30 years of regular service. यानी EOL, डाइनन का समय रेगुलर सेवा का हिस्सा नहीं है और इस अवधि को 10-20 साल की जब सेवा की गणना करें तो उसमें से कम किया जाएगा। दोस्तों, इस प्रकार आपको MACP के क्या-क्या लाभांश मिलेंगे, कब मिलेंगे, इसकी, इसकी गणना आप स्वयं कर सकते हो। दोस्तों, मैं आपको अपने चैनल से के माध्यम से नई-नई जानकारी दूंगा जिनकी आपको कहीं ना कहीं आवश्यकता पड़ती रहती है, इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। जय हिंद।